सी I S F है, एस एस बी हो गया या हमारा बी एस एफ हो गया, है ना, I T B P हो गया, अलग अलग जो बटालियंस है इनमें जो भर्ती निकलती है एनसीसी के साथ उसमें कोई Exam नहीं होता। तो अगर आपके पास एनसीसी है तो आप इस तरह की जॉब सर्च कर सकते हैं। अगर आपने आईटीआई की हुई है किसी भी ट्रेड से, इलेक्ट्रीशियन, मशीन मैन, वेल्डर, दो डिपार्टमेंट सबसे ज्यादा इंडिया में जो सबसे ज्यादा अप्रेंटिस निकालते हैं, तो यहाँ पे कोई Exam नहीं होता, डायरेक्ट भर्ती हो जाती है। गवर्नमेंट जॉब सबको चाहिए लेकिन Exam देने से डर लगता है। गवर्नमेंट जॉब चाहे बैंक की हो, एसएससी या फिर पीओ या फिर किसी और फील्ड में, आपको पता होगा वहां पे एक एंट्रेंस Exam देना होता है, कहीं पर तो प्री और मेन दो तो Exam देने होते हैं, तो हमारी हालत हो जाती है खराब जब हम सोचते हैं कि Exam देना है कितना टफ आएगा। तो चलो टेंशन मत लो, अगर आप हमें फॉलो करते हो तो आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं हमेशा लेकर आता रहता हूँ। जो मेरे पास 12-13 साल का as a teaching, as a counselling experience है, वो मैं अपने इस चैनल पर शेयर कर देता हूँ, खासकर अपने कॉमर्स वाले बच्चों के लिए। तो आज मेरे पीछे आप क्या टैगलाइन है पढ़ रहे हो ना, टाइटल थंबनेल भी आपने देख लिया होगा। ऐसे गवर्नमेंट जॉब्स बताने वाला हूं आफ्टर 12th। अगर आप कोई बीकॉम कर रहे हो या बीबीए कुछ भी आप कर रहे हो, 12th आपकी मिनिमम होनी चाहिए pass out, and you can apply for this job. And interesting बात यह है कि इन जॉब्स में Exam ही नहीं होता। जी हाँ, गवर्नमेंट जॉब बताने वाला हूं आज ऐसी जिनमें Exam ही नहीं होता। अब आप कहोगे सर बिना Exam में कैसे सिलेक्शन होता है? देखो, बिना एग्जाम्स के दो तरह से सिलेक्शन होता है। पहला सिलेक्शन का तरीका होता है डायरेक्ट मेरिट बेस पर, जिसमें आपकी जो मार्क्स हैं टेंथ में ट्वेल्थ में, उनकी मेरिट बनाई जाती है। जिसके ज़्यादा मार्क्स होंगे कट ऑफ में जो आ जाएगा उसको क्लियर जॉब पे रख लिया जाएगा। दूसरा होता है इंटरव्यू लेकर, Exam नहीं होता, बट जिस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए आपको सिलेक्शन हो रहा है उसके लिए या तो आपसे प्रैक्टिकल करा लिया जाता है, जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर तो आपको कंप्यूटर चलवा के देख लिया जाएगा, टाइपिंग का काम है तो आपसे टाइपिंग करवा के देख ली जाएगी, या फिर आपको पर्टिकुलर ड्रिल करा दी जाएगी, जैसे फिजिकल फिटनेस चाहिए तो वो आपसे देख लेंगे, एंड then छोटा सा इंटरव्यू। तो कुछ जॉब्स आज ऐसी है जहाँ पे आपको डायरेक्ट मेरिट बेस पे आपको जॉब मिल सकती है, कुछ में आपको इंटरव्यू या प्रैक्टिकल बेस पे मिल सकता है। बट हाँ, श्योरली आपको कहूँगा कि एग्जाम्स यहाँ पे नहीं होता। ऐसी मैं काफ़ी रिसर्च के बाद एक नहीं दो नहीं पूरे 7 गवर्नमेंट जॉब्स निकाल कर लेके आया हूँ। वीडियो अच्छी लगा तो लाइक कर देना हमारे एफर्ट्स के लिए। एंड अगेन सभी को पहले तो हैप्पी होली, आपको और आपके परिवार को होली आपकी मंगलमय हो, अच्छे से एंजॉय करो, रंगों का त्यौहार है और केवल इंडिया में ही ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं कि आ, हर टाइम मतलब नए नए त्यौहार आते रहते हैं और हर साल हम उनमें इंजॉय करते हैं अलग अलग तरीक़ों से। तो चलो फिर आज कुछ नया जानते हैं गवर्नमेंट जॉब के बारे में। ऐसी गवर्नमेंट जॉब आपको जो अच्छी लगे कमेंट करके बताना, कहोगे तो मैं इस पर एक डिटेल वीडियो भी बना दूंगा, ठीक है। बाकी आपको अगर किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिए, I will make for you, okay. सबसे पहली जॉब जो आती है दोस्तों, आपको सभी को पता होगा हमारी गवर्नमेंट में यानी कि इंडियन गवर्नमेंट में डिफेंस के लिए एक पर्टिकुलर विंग होती है।
डिफेंस के लिए अलग अलग विंग्स होती हैं, जिसमें उनकी बटालियंस भी अलग अलग होती हैं, जिनमें वैकेंसीज निकलती है अलग अलग पोस्ट पर। तो उनमें से एक पोस्ट होती है defence job with NCC certificate. अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है, आपने सुना होगा एसएसबी की भर्ती निकली हुई है, सशक्त सेना बल जिसे हम कहते हैं हिंदी में, ठीक है जी हाँ। अगर एनसीसी आपको नेशनल कैडेट कोर अगर आपको नहीं पता, मेरे पास थी एनसीसी बट मैंने कैंप नहीं किया था तो मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं मिला था, ठीक है। अगर आपके पास एनसीसी रही है, आपके पास सर्टिफिकेट है, जी हाँ, तीन सर्टिफिकेट होते हैं ए, बी और सी। ए मिलता है नाइन टेंथ में, इलेवन ट्वेल्थ में बी मिलता है और ग्रेजुएशन में सी मिलता है। अगर आपके पास ए और बी सर्टिफिकेट है या बी भी है, ए नहीं है, कोई बात नहीं, तो और ग्रेडिंग आपकी ठीक ठाक है, तो आपको डायरेक्ट फिजिकल कराकर भर्ती मिल सकती है। यहाँ पर आपका रिटर्न नहीं होगा, केवल आपसे फिजिकल कराया जाएगा। अगर आप उसको क्लियर कर लेते हो, एलिजिबल हो जाते हो, then you will got a job there, ठीक है। इसमें एक चीज़ और बताऊंगा, अगर आपका एनसीसी एनसीसी सर्टिफिकेट होता है तो बहुत सारी जॉब इंडिया में ऐसी है जहाँ पे रिटेंशन मिलता है, छूट मिलती है पाँच परसेंट, दस, मतलब पाँच नंबर की, दस नंबर की, इस तरह से छूट होती है। तो डिफेंस में अलग अलग विंग्स होती है, जैसे सी I S F है, एस एस बी हो गया, या हमारा बी एस एफ हो गया, है ना, I T B P हो गया, सी आर पी एफ हो गया, ठीक है। इन सभी अलग अलग जो बटालियंस है, इनमें जो भर्ती निकलती है एनसीसी के साथ, उसमें कोई Exam नहीं होता। तो अगर आपके पास एनसीसी है तो आप इस तरह की जॉब्स सर्च कर सकते हैं। कहोगे तो मैं पूरी एक लिस्ट आपको ला कर दे दूंगा जो एनसीसी से रिलेटेड जॉब्स होती हैं जहाँ पे Exam नहीं होता। सेकंड होता है PSC special jobs with specific course. अब पीएससी का मतलब समझो पहले क्या है। जी हाँ, स्क्रीन पर कुछ कंपनीज के नाम मैं दिखा देता हूँ आपको। इंडियन ऑयल, ठीक है, या फिर ओएनजीसी, या बीएचईएल जिसे हम भेल के नाम से भी जानते हैं, या गेल जिसे जानते हैं, या सेल, ये जो कंपनीज है ये पीएसयू है। पीएसयू मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। जी हाँ, पब्लिक सेक्टर, ये पीएससी यहाँ पे गलत लिखा है, पीएसयू है, ठीक है, और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग पीएसयू। इन पीएसयू कंपनीज में ये होती क्या है, इन कंपनी के इक्यावन परसेंट शेयर गवर्नमेंट के पास होते हैं, तो ये गवर्नमेंट कंपनीज हो जाती हैं, ठीक है, ऑक्यूपाइड कह सकते हो आप इन्हें। तो इन कंपनियों में वैकेंसीज निकलती हैं कुछ स्पेसिफिक पोस्ट पर, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लॉयर की पोस्ट है, उसके लिए वैकेंसी है, तो जिनके पास एलएलबी होगी उनका सिलेक्शन हो जाएगा इंटरव्यू बेसिस पर। अगर यहाँ पे सीए की जरूरत है, सीए आपने की हुई है, आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। मार्केटिंग ऑफिसर की जरूरत है, एमबीए आपने किया हुआ है, तो वो डिपार्टमेंट जो एचआर है वो आपको हायर कर लेंगे इंटरव्यू लेकर, ठीक है। मेरिट बनेगी, फिर उसके बाद सिलेक्शन होता है, पहले मेरिट फिर इंटरव्यू then apply. कुछ प्रैक्टिकल जॉब्स के लिए, जैसे टेक्निकल पोस्ट के लिए है, कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्ट के लिए है, तो उसके लिए आपको वो करा के देखा जाएगा, ठीक है। तो स्पेसिफिक कोर्स के साथ होती है, इसे आप सर्च कर सकते हैं पीएसयू जॉब्स करके, बहुत सारी जॉब्स आपको मिल जाएंगी। नेक्स्ट आता है primary teacher with TET other teacher diploma. देखो आपको पता होगा हर स्टेट में प्राथमिक विद्यालय होते हैं जो गवर्नमेंट चलाती है, जहाँ पे मिड डे मील भी मिलता है, आपको पता होगा, है ना।
तो यूपी, मैं यूपी से बिलोंग करता हूँ, हमारे यहाँ पे बहुत सारे स्कूल्स हैं क्योंकि बहुत बड़ा राज्य है, तो वैकेंसी निकलती रहती है। हर स्टेट के अपने अपने रूल होते हैं, लेकिन मैक्सिमम स्टेट में इंडिया में अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है प्लस आपने एक कोर्स कर रखा है जिसे हम कहते हैं, कहीं पे बीटीसी कहते हैं, कहीं पे डीएलएड कहते हैं, कहीं पे जेबीटी कहते हैं, कहीं पे ये सब डाइट की तरफ से कराया जाता है, डाइट होता है इंस्टीट्यूट। तो ये अगर आपने दो साल का कोर्स कर रखा है प्राइमरी टीचिंग का, ये सहायक अध्यापक जी ने कहते हैं, तो आप उसके बाद डायरेक्ट, और आपका एक Exam होता है टेट, जो रेगुलर आपको ये लाइफ में एक बार ही देना पड़ता है। पहले इसकी लाइफ टाइम सात साल होती थी, अब लाइफ टाइम है। टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो अगर आपके पास डिग्री है, ठीक है, और आपने टेट का Exam ऑलरेडी दे रखा है, तो बस उसके बाद आपको कोई Exam देने की जरूरत नहीं। जब भी गवर्नमेंट वैकेंसीज निकलेंगी, एक मेरिट लगेगी, आप फॉर्म भर दीजिए, मेरिट लगेगी, अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपका भर्ती हो जाएगी मोस्ट ऑफ जगह। बल्कि यूपी में अभी पीछे Exam एक और कराया था जिसे सुपर टेट का नाम दिया था, ठीक है, लेकिन बहुत सारे स्टेट्स में Exam नहीं होते। केवल आपने अगर डिग्री ली हुई है, डिप्लोमा किया हुआ है, या आपने बीएड किया हुआ है और आपने टेट क्लियर कर लिया, सी टेट क्लियर कर लिया, तो वैकेंसी निकल जाती है। हमारे इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट के भी स्कूल चलते हैं जिन्हें हम केंद्रीय विद्यालय कहते हैं, उनकी अगर वहाँ अगर जॉब आपको चाहिए उसके लिए Exam देना होता है सी टेट, लाइफ में बस एक बार दे दो, सिक्सटी परसेंट मार्क्स ला के आप पास आउट कर लो, आप एलिजिबल हो जाओगे उन जॉब्स में अप्लाई करने के लिए। तो अगर कहोगे तो मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बना दूँ, क्योंकि इसमें मुझे पर्सनली एक्सपीरियंस ज़्यादा है, मैं खुद ही Exam दे चुका हूँ और पॉइंटों से मेरी जॉब रह गई थी। मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर कर लिया था और सेकंड अटैम्प्ट में भी क्लियर कर लिया था टेट को। तो वो चीज़ें हैं जो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा फिर कभी। नेक्स्ट आता है ग्रामीण डाक सेवक। अभी निकली थी चालीस हज़ार वैकेंसीज, पता है आपको? भारतीय डाक, इस पर मैंने वीडियो बनाई थी, नहीं देखी है तो देख लेना। अब तो कल डेट ही निकल गई, अब तो आपको एक साल का इंतजार करना पड़ेगा। पूरे इंडिया में जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं वहाँ पे डाक सेवक, ठीक है, जिसे हाँ जिसे आपको जीडीएस की भर्ती कहते हैं, ये पोस्ट ऑफिस क्रैक कराता है। टेंथ पास आउट इसमें एलिजिबिलिटी होती है, कोई Exam नहीं होता, मेरिट बेस पर सिलेक्शन होता है, बस कोई इंटरव्यू नहीं होता, डायरेक्ट भर्ती हो जाती है। इसमें उनकी बल्ले बल्ले है जिनके टेंथ में नंबर अच्छे हैं, क्योंकि उसी बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। बाकी एज रिटेंशन, कास्ट रिटेंशन, ये तो सब जगह मिलता ही है, तो उस बेस पर आपको मिल जाएगा। पंद्रह सोलह हज़ार सैलरी होती है, आरामदायक जॉब है, प्रमोशन भी ले सकते हो आप आगे जाकर। तो ये वैकेंसी निकलती है, इसके बारे में आप कहेंगे तो मैंने इस पर वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा। नेक्स्ट आता है typist job with typing test. आपको पता होगा बहुत सारी ऐसी टाइपिस्ट की जॉब निकलती हैं अलग अलग मंत्रालयों से, स्टेट लेवल पर, पीएसयू कंपनीज में, ठीक है, और वहाँ पे आपको जैसे एलआईसी में निकलती है, ठीक है, मंत्रालय हैं स्टेट के, सेंट्रल के, वहाँ पे निकलती है। उसमें बस क्या कहते हैं, जैसे हिंदी की टाइपिंग है तो ये कहेंगे आपको एमए किया हुआ होना चाहिए आपको हिंदी से, और आपको बस टाइपिंग आनी चाहिए, एक टाइपिंग टेस्ट दो, आपका सिलेक्शन। बहुत बार ऐसा होता है जो दो चार वैकेंसी निकलती है, सबको पता ही नहीं लगता, वो नोटिफिकेशन न्यूज़पेपर में आते हैं। अब तो ऑनलाइन आने लगे हैं वेबसाइट पे, या फिर सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे और जिन्हें पता लगेगा वो अप्लाई कर लेगा, देन काम हो जाएगा। ये भी एक सिस्टम रहता है। ITI apprentice work in railway, जी हाँ, अगर आपने आईटीआई की हुई है किसी भी ट्रेड से, electrician, machine man, welder, draftsman, है ना, किसी भी, तो दो डिपार्टमेंट सबसे ज़्यादा इंडिया में जो सबसे ज़्यादा अप्रेंटिस निकालते हैं, एक तो आपका इलेक्ट्रिसिटी के लिए इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट स्टेट का, हर स्टेट का, एक रेलवे। उसके अलावा जो पीएसयू कंपनी है जैसे बीएचएल है, मशीन बनाती है, वहाँ पे भी अप्रेंटिस होती है, जिसे आप अप्रेंटिस एक तरह से आप इसे ट्रेनिंग कह सकते हो कि आपको ट्रेनिंग मिलती है, इसके साथ सैलरी भी मिलती है। तो यहाँ पे कोई Exam नहीं होता, डायरेक्ट भर्ती हो जाती है। आप संविदा पे आप इसे कह सकते हो, बट धीरे धीरे जैसे आपको नॉलेज होती रहेगी तो बाद में आपकी गवर्नमेंट भी हो जाती है। उसके लिए एक छोटा मोटा Exam देना होता है बस। Driver and constable in Himachal Pradesh, आपको पता है हिमाचल प्रदेश में जो कांस्टेबल की भर्ती होती है और जो बस ड्राइवर की भर्ती होती है और पुलिस में जो ड्राइवर की भर्ती होती है, वहाँ आज भी Exam नहीं होता, वहाँ आज भी डायरेक्ट भर्ती, क्योंकि छोटा स्टेट है, वो चाहते हैं सबको जॉब मिले, तो वहाँ Exam होता ही नहीं, डायरेक्ट भर्ती हो जाती है मेरिट बेस पर। तो ऐसे और भी वैकेंसीज होती हैं। तो ये वो जॉब्स थी साथ जिनमें Exam ही नहीं होता। अगर आपको भी कोई जॉब ऐसी पता है तो कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो कैसी लगी ज़रूर से बताना, और आपको किस पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो चाहिए उसके लिए भी कमेंट ज़रूर से करना। जय हिंद।